खबर श्रीमाधोपुर से है। इस बार के विधानसभा चुनाव में प्रदेश के हालात अन्य चुनावों के मुकाबले भिन्नता लिए नजर आ रहे हैं। दोनों प्रमुख राजनीतिक दल भाजपा व congress को जहां एक ओर बागियों के भीतरघात का अंदेशा है, वहीं दूसरी ओर निर्दलीय प्रत्याशी इनके लिए मुसीबत पैदा किए हुए हैं, जिसके चलते दोनों ही सियासी दलों में भय एवं असमंजस की स्थिति बनी है। प्रदेश की कई विधानसभा सीटों पर निर्दलीय प्रत्याशियों के कारण भाजपा व congress के समीकरण बिगड़ते दिखाई दे रहे हैं। इसी कड़ी में राजस्थान की हॉट सीट श्रीमाधोपुर में भी मुकाबला जहां त्रिकोणीय हो चला है, वहीं क्षेत्रीय जनता में दोनों ही दलों को लेकर आक्रोश व्याप्त है, जिसके चलते यहां से congress के बागी निर्दलीय प्रत्याशी बलराम यादव के पक्ष में लोगों का रुझान नजर आने लगा है। क्षेत्रीय लोगों का कहना है कि हमें सक्षम एवं युवा प्रत्याशी चाहिए जो क्षेत्र के विकास की ओर अग्रसर रहे। वहीं कुछ लोगों ने कहा कि दोनों ही दलों के प्रत्याशी अपने वादों पर खरे नहीं उतरते हैं। congress प्रत्याशी तो वादा करके मुकर जाते हैं और कई बातों से यू टर्न ले लेते हैं। वह कार्य करने में अक्षम भी नजर आते हैं। उनका स्वास्थ्य भी इजाजत नहीं देता कि वह भाग दौड़ कर सकेंगे। वहीं congress प्रत्याशी ने सार्वजनिक मंच से पूर्व में ऐलान किया था कि वह इस बार विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। बावजूद इसके वे मैदान में आ चुके हैं। वहीं जनता ने अब कर्मठ एवं युवा प्रत्याशी को मत देने का मन बना लिया है। वहीं दूसरी ओर निर्दलीय प्रत्याशी बलराम यादव श्रीमाधोपुर विधानसभा क्षेत्र में अपनी टीम के साथ सघन जनसंपर्क पर निकल रहे हैं और प्रातः पूजा अर्चना के साथ ही वह अपनी टीम के साथ बड़ी संख्या में समर्थकों एवं कार्यकर्ताओं को लेकर क्षेत्र के हर कस्बे, ढाणी, कॉलोनी व मोहल्ले में पहुंच रहे हैं और साथ ही देखने में आ रहा है कि उन्हें भारी जनसमर्थन मिल रहा है। उनकी टीम में डॉक्टर मंगल यादव, विक्रम सिंह, रामकरण यादव, बाबूलाल इत्यादि नजर आ रही हैं।